गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम लोग ctet paper 1 के लिए EVs Ncert book class 4 को देखेंगे और इसमें जो है 26 चैप्टर है, जिसका 1 टू 13 चैप्टर का फुल एक्सप्लेनेशन हम लोग इससे पहले वाले वीडियो में कर लिए थे और आज की वीडियो में 13 टू 26 चैप्टर तक यानी पूरे बुक आज खत्म हो जाएगा क्लास 4 का EVs पर्यावरण अध्ययन, और जिससे हमारा ctet paper 1 में बहुत हेल्प मिलेगा, एक तरह से एक रामबाण के तरह साबित होगा, क्योंकि बुक से क्वेश्चन आते ही आते हैं, ये तो फिक्स होता है। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। हम लोगों ने यहाँ तक 13 चैप्टर तक डिस्कशन कर लिए थे, पहाड़ों, पहाड़ों से समुद्र तक यहाँ तक हो गया था। नेक्स्ट चैप्टर हम लोग चलेंगे। नेक्स्ट चैप्टर क्या है? बसवा का खेत। बसवा नाम है और उसके खेत के बारे में यहाँ कुछ दिया हुआ है। तो बेलवनिका गांव, बेलवनिका जो है एक गांव है, ये कर्नाटका में है, ये कर्नाटक में बेलवनिका गांव है और इसके इलाके में खुट्टी से खेत की मिट्टी को नरम किया जाता है। यानी खुट्टी जो है यहाँ, अ, औजार है और इसी से खेत की मिट्टी को नरम किया जाता है। ठीक है, जुलाई के महीने में प्याज की बुआई होती है। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि प्याज की बुआई कब की जाती है, तो जुलाई के महीने में की जाती है। ओके, और बैल कुरिंगे को खींचते हैं, बैल किसको खींचते हैं, तो कुरिंगे को खींचते हैं। और अप्पा पीछे पीछे प्याज के बीज डाले जाते हैं। बस 20 दिन के बाद प्याज के छोटे-छोटे पौधे निकल आते हैं। तो यहाँ हमको इस बात पर ध्यान देना है कि प्याज के छोटे-छोटे पौधे कितने दिन के बाद निकल जाते हैं, तो 20 दिन के बाद निकल जाते हैं। प्याज की बुआई किस मंथ में होती है, तो जुलाई महीने में होती है। और बेलवनिका गांव कहाँ है, तो कर्नाटक में है। ओके, और इससे मिट्टी की खुदाई होती है, मिट्टी को नरम की जाती है, उसे क्या कहते हैं, तो ये खुट्टी कहा जाता है। ठीक ना, एक तरह से कुदाल ही होता है। यहाँ जो कर्नाटक में इसको खुट्टी बोला जाता है, इसलिए यहाँ बुक में खुट्टी दिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है खरपतवार। तो खरपतवार क्या होता है, जो यहाँ पर हम समझेंगे। कुछ पौधे बिना बोए अपने आप ही उगाते हैं। तो कुछ पौधे क्या होता है कि बिना बोए अपने आप उगाते हैं, उसी को क्या कहते हैं, खरपतवार कहते हैं। ठीक है, इससे क्या होता है, तो इससे जो आप फसल खेत में बोए हैं उसको, उसकी वृद्धि ये कम कर देती है।
तो इससे प्याज की फसल कम हो जाती है और पत्ते पीले होकर सूखे तो प्याज निकाल लेना चाहिए। That means यहाँ कहना चाह रहा था कि खरपतवार किसे कहते हैं, तो फसल के साथ जो अपने आप उग जाते हैं फसल उसे खरपतवार कहते हैं। और प्याज के कब निकाल, प्याज को कब निकाल लेना चाहिए, तो प्याज को निकालने का समय कब होता है, तो जब उसके पित्ते पत्ते जो हैं पीले होकर सूखने लगते हैं तो प्याज को निकाल लेना चाहिए, नहीं तो प्याज सड़ जाएगा। ओके, प्याज को निकालने के बाद उसके बाद प्रोसेसिंग क्या होता है, तो बड़ी बड़ी बोरियों में भरकर वो मंडी में ट्रक के थ्रू भेज दिया जाता है। ठीक है, तो इस चैप्टर में हमें दो तीन चीज़ बात, दो तीन बात पर ध्यान देने की ज़रूरत थी कि प्याज की बुआई कब की जाती है, जुलाई महीने में की जाती है। और प्याज कित बोने के बाद, प्याज की बीज बोने के बाद कितने दिन के बाद प्याज के पौधे, छोटे छोटे पौधे निकल आते हैं, तो बीस दिन के बाद। खरपतवार क्या होता है, तो फसल के साथ जो अपने आप पौधे उग जाते हैं उसे खरपतवार कहते हैं। ठीक है, प्याज कब निकाल लेना चाहिए, जब उसके पत्ते पीले होकर सूखने लगते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, यहाँ पर देखिए कुछ जो टूल्स है, जो औजार है, जो खेतों में इसके सहारे काम किया जाता है, तो यहाँ दिया हुआ है। जैसे ये फिगर देखिए आप, यहाँ फिगर दिया हुआ है, तो नाम इसका जो इस चैप्टर में नाम है, तो इस चैप्टर में इसे कुरिंग कुरिंगे कहा गया है। और आपके इलाके में, तुम्हारे इलाके में इसका नाम क्या है, तो बीज बोने का हल है। एक तरह से हल ही लग रहा है, ये हल जैसा लग रहा है कि जो खेतों में चलता है वही हल है। और इसका काम क्या है, तो मिट्टी को उलटना एवं बीज बोना है ना। सेकेंड जो टूल्स है, औजार है, वो क्या है, ये कुदाल है। हम लोग की तरफ ये इसे कुदाल बोला जाता है। और इससे बुक में क्या कहा गया था, तो खूंटी कहा गया था। ठीक ना। इसका क्या काम है, तो मिट्टी को नरम करना, जो कि हम लोग पढ़े थे। ठीक ना। आगे पॉइंट इसी तरह से दो तीन क्वेश्चन और है, आप उसको देख लेंगे। और देखिए यहाँ एक क्वेश्चन दिया गया है कि फसल उगाने के सही क्रम को लिखे, तो ये हम सब जानते हैं, इस पर डिस्कशन करने से कोई फ़ायदा नहीं है। इसका जो प्रोसेसिंग कैसे कैसे होता है स्टार्ट, वो आप कर लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर पर हम लोग चलेंगे। फिफ्टीन नंबर चैप्टर है मंडी से घर तक। मंडी से घर तक है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, घर से मंडी नहीं है, यहाँ मंडी से क्या है, घर तक है।
कभी कभी क्या होता है, चैप्टर का नाम भी पूछ लिया जाता है। तो मैं वैशाली हूँ, मेरे बाबूजी सब्जी बेचते हैं। इस काम में अम्मा भैया और छोटे छोटू और मैं भी मदद करते हैं, है ना। हम सुबह के तीन बजे पिछले दिन की बची हुई सब्जियाँ बोरियों और टोकरियों में से निकाल लेते हैं। जब सब चाय पी रहे होते हैं, बाबूजी भैया और चाचू और लोगों के साथ टेंपू से सब्जी लेने मंडी जाते हैं। That means इसका कहना यही है कि इसके परिवार के लोग सब्जी बेचने के जब काम करते हैं तो इसके पूरे परिवार जो होता है सब्जी के काम करने में इन्वॉल्व होता है। और सुबह सुबह तीन बजे ही सब्जी को क्या करता है, सब्जी के लाने ले जाने अरेंज करने के काम में सब लग जाता है। और क्या होता है, बैगन, आलू, टमाटर, भिंडी, पेठा, घिया और मिर्ची आदि कच्ची सब्जियाँ की ओर कच्ची सब्जियों को और बचाने के लिए तैयारी तैयार नहीं सब्जियों को अलग रखते हैं। मतलब कच्ची सब्जियों को और बचने के लिए तैयार नहीं सब्जियों को अलग रखते हैं, ठीक ना। जो कच्ची ज़्यादा कच्ची सब्जियाँ होता है वो ज़्यादा दिन होने पर वो सड़ जाता है, इसलिए उसे बचाने की तैयारियाँ कम किया जाता है, उसे कम ही मंडी से लाया जाता है और कि कम रहेगा तो बर्बाद नहीं होगा और उसका पूरा बिक जाएगा। तो यहाँ पर ये सब बात दिया हुआ है। उसके बाद सब्जी पर किस तरह से उसको ठीक रखा जाता है, जो देखिए सब्जियों पर पानी छिड़कते रहते हैं, ठीक है। सब्जियाँ को हरा हरा दिखने के लिए उस पर पानी छिड़कते रहते हैं जिससे भी सूख ना जाए, खासकर गर्मियों में, ठीक है। तो बाबूजी और भैया रात में दस बजे तक सब्जियाँ बेचकर घर लौट आते हैं, तब तक मैं और छोटू सो चुके होते हैं। घर के बाकी सब लोग ग्यारह से साढ़े ग्यारह बजे तक ही सो पाते हैं। केवल चार घंटे बाद सुबह तीन बजे शुरू होता है हमारे परिवार का नया दिन। That means अगर इस चैप्टर में देखें तो यहाँ पर मेहनत को फोकस दिया गया है कि सब्जी बेचने वाला जो है इतना मेहनत करता है कि चार घंटे तक ही सो पाता है और बाकी जितने टाइम होता है वो काम में लगा हुआ रहता है, ठीक है ना। अब यहाँ कुछ सब्जियाँ दिया हुआ है और फल दिया हुआ है कि जो जल्दी ख़राब हो जाते हैं और जो कुछ ऐसा भी है जो उसको कुछ दिन तक हम सुरक्षित रख सकते हैं। तो पालक जल्दी ख़राब होने वाली फल सब्जियाँ, तो पालक क्या है, जल्दी ख़राब हो जाती है क्योंकि पत्ते ही होते हैं। केला जल्दी ख़राब हो जाता है, फूल गोभी जल्दी ख़राब हो जाता है, टमाटर, खीरा, अंगूर और बैगन, ये सारे फल सब्जियाँ जो हैं वो जल्दी ख़राब हो जाती हैं। और कुछ दिनों तक रखे जा सकने वाली जो सब्जियाँ हैं वो आप देखें, आलू, आलू ऐसे भी हम लोग घर में स्टोर करके रखते हैं, लौकी, प्याज, नाशपाती, चीकू, अदरक, अनानास, ये सबको आप कुछ दिन तक स्टोर करके ठीक रख सकते हैं, ठीक ना।
चिकनी सब्जियां क्या होता है? तो पालक, लौकी, केला, खीरा, सेब, अंगूर, बैगन, टमाटर, ये सब जो है चिकनी सब्जियां आती है। और खुदरी सब्जियां क्या होती है? आलू, प्याज, फूलगोभी, नाशपाती, चीकू, अदरक, अनानास, ये सब खुदरी सब्जियां में आती है। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे, हो सकता है एक क्वेश्चन यहाँ से आ जाए। नेक्स्ट चैप्टर है चू चू करती आई चिड़िया, ठीक है। तो चू चू करती आई चिड़िया, यहाँ से देखिए सबसे पहले आप याद रख सकते हैं कि साउंड ऑफ वर्ड, जो वर्ड का साउंड है वो क्या है? तो चू चू है, ठीक ना। चिड़िया का जो आवाज़ है वो कैसी है? तो चू चू है, ठीक ना। तो पक्षी गोरैया, फख्ता, शक्करखोरा पक्षी है। ये तरह तरह के कीड़े और अन्य चीज़ें खाते हैं। गोरैया, फख्ता और शक्कर खोरा ये जो है तरह तरह की चीज़ें खाते हैं और इसके साथ कीड़े भी खाते हैं, है ना। कल चिड़िया, कल चिड़िया को इंडियन रोबिन कहा जाता है। कल चिड़िया को क्या कहा जाता है? इंडियन रोबिन कहा जाता है। पत्थरों के बीच खाली जगह में अंडे देती, इसकी ये विशेषता है, क्योंकि ये अपना अंडा कहाँ देती है? तो पत्थरों के बीच, दो पत्थर रहता है उसके बीच में ये अंडा देती है। और यह घास का घोंसला बनाती है। ऊपर पौधे के नाजुक टहनी अपने घोंसला देखिए कैसे बनाती है ये, कौन? कलचिड़िया, जिसे हम इंडियन रोबिन कहते हैं। तो ये नाजुक पौधे की नाजुक टहनियाँ को शामिल करता है। जड़ें, ऊन, बाल और रुई सब बिछा होता है। इसकी चोंच अंदर से लाल होती है, है ना। तो कल चिड़िया जो होती है उसका चोंच क्या होता है? अंदर से लाल होता है। और वो अपना घोंसला कैसे बनाती है? तो नाजुक टहनियाँ से, जड़े से, ऊन से, बाल से, रुई, ये सारे चीज़ को जमा करके वो अपना घोंसला बनाती है। और वो अंडा कहाँ देती है? तो दो पत्थर के बीच, पत्थरों के बीच खाली जगह जो होता है उसमें वो अंडा देती है। कौआ, तो कौआ पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है। हम लोग सभी देखते हैं कि हम लोग के आसपास में जो पेड़ रहता है तो वो पेड़ के ऊपर ही घोंसला बनाता है। कौए के घोंसले में क्या होता है ये हम लोग नहीं जानते हैं, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे कि कौए के घोंसले में लोहे की तार और लकड़ी की शाखाएं जैसी चीज़ भी होती है, ठीक ना। तो कौए के घोंसला में यहाँ क्वेश्चन आ सकता है कि लोहे की तार और लकड़ी की शाखाएं किस पंछी के घोंसले में होते हैं, तो आप यहाँ टिक करेंगे कौए। कौए के घोंसले में लोहे की तार और लकड़ी की शाखाएं जैसी चीज़ें भी होती हैं।
कोयल की बात करते हैं तो कोयल ये अपना घोंसला नहीं बनाती है। कौन सा पक्षी है जो अपना घोंसला नहीं बनाती है? तो यहाँ कोयल जो है अपना घोंसला नहीं बनाती है। ये कैसे अपना काम चलाती है भाई? तो यहाँ देखिए कि ये कौए के घोंसले में अंडा दे देती है। कौवा अपने अंडों के साथ कोयल के अंडा भी सेता है, ठीक है। ये जो कोयल है वो चालाकी करती है, खुद का घोंसला नहीं बनाती है, ये कौए के घोंसले में अंडा दे देती है, है ना। और कौए अपने अंडों के साथ, that means कौआ जो है कोयल को, कोयल का अंडा को अपना अंडा समझकर वो उसके अंडे को सेती है, ठीक है। अब हम फख्ता के बारे में देखेंगे। ये जो पंछी है यह कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी के मेड़ में घोंसला बनाती है, है ना। कैक्टस, कैक्टस के कांटों के बीच, कैक्टस का जो कांटा होता है बहुत हार्ड होता है और उसके बीच ये घोंसला बनाती है। कौन? फख्ता। गोरैया क्या है? तो आमतौर पर यह घर में घोंसला बनाती है। गोरैया जो है वो घर में घोंसला बनाती है। तो घर में कहाँ पे बनाती है? अलमारी के ऊपर, आईने के पीछे और दीवार, घर के दीवार के आले में, है ना। तो गोरैया जो है वो घर में घोंसला बनाती है। आप इस तरह याद रखेंगे, गोरैया और घर, ठीक ना। तो गोरैया घर में ही घोंसला बनाती है, कहाँ पे? तो अलमारी के ऊपर, आईने के पीछे और घर की दीवार के आले में, ठीक है ना। तो कबूतर, कबूतर के बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि कबूतर क्या करती है। पुराने मकान और खंडरों में घोंसला बनाता है। कबूतर कहाँ घोंसला बनाता है? तो पुराने मकान, जो मकान बहुत पुराने हो जाते हैं, या खंडर में जहाँ कोई नहीं रहता वहाँ ये घोंसला बनाता है, ठीक है। बसंत गोरैया, बसंत गोरैया क्या है? गौड़ी, बसंत गौड़ी। तो गर्मियों में टुक टुक करते रहते हैं और पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें अंडे देते हैं। तो बसंत गौरी जो है वो गर्मियों में किस तरह का साउंड निकालते रहता है? टुक टुक टुक, और पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें अंडे रखता है। ओके, दर्जिंग चिड़िया के बारे में देख लेते हैं कि ये दर्जिंग चिड़िया क्या करती है। तो दर्जिंग चिड़िया जो है अपनी नुकीली चोंच से पत्तों को सील लेती है, ठीक ना। ये दर्जिंग चिड़िया है, इसका नाम से ही पता चल रहा है कि ये नुकीले इसके चोंच होते हैं और अपने नुकीले चोंच चोंच के हेल्प से पत्तों को क्या करती है? सी लेती है और उसके बीच बनी थैली को अंडा देने के लिए तैयार करती है, ठीक है।
शक्कर खोरा शक्कर खोरा क्या है? तो शक्कर खोरा किसी छोटे पेड़ या झाड़ी की डाली पर लटकता हुआ घोंसला बनाता है। ये जो है बहुत अजीब सा पंछी है। ये क्या करता है? किसी छोटे पेड़ या झाड़ी की डाली पर लटकता हुआ घोंसला बनाता है। घोंसले में इसका क्या क्या शामिल होता है जो देख लीजिए। बाल, बारीकी घास, पतली टहनियाँ, सूखे पत्ते, रुई रुई तक भी इसके घोंसले में शामिल होता है। पेड़ की छाल के टुकड़े और कपड़ों की चिथड़े यानी फटे पुराने कपड़े और कपड़ों की टुकड़ा टुकड़ा और मकड़ी के जाल भी होते हैं। तो शक्कर खोरा जो है, पहली बात इसकी इसकी विशेषता ये है कि ये जो अपना घोंसला कहाँ बनाएगा? छोटे पेड़ या झाड़ियाँ की डाली में और लटकता हुआ, ठीक है। और घोंसले में ये सबसे ज़्यादा मटेरियल को शामिल रखता है, बाल को, बाड़ी की घास को, पतली टहनियाँ, सूखे पत्ते, रुई, पेड़ की छाल के टुकड़े और कपड़ों के टुकड़े भी शामिल करते हैं। मकड़ी के जाल को भी ये शामिल करता है। घोंसले की तरह छोटा सा छेद होता है, वहीं बच्चा बैठता है। बीवर पक्षी के बारे में पढ़ लीजिए। बीवर पक्षी क्या है? सभी नर बीवर अपने अपने घोंसले बनाते हैं। यहाँ जो नर बीवर होते हैं वो अपने अपने घोंसला बनाते हैं और मादा बीवर उन सभी घोंसलों को देखती हैं, ठीक है ना। मादा बीवर जो होती है उन सभी घोंसलों को देखती है, उनमें जो उसे सबसे अच्छा लगता है उसमें ही वो अंडा देती है, ठीक है। तो बीवर पक्षी जो है, बीवर पक्षी में नर बीवर अपने अपने घोंसले बनाते हैं और मादा बीवर जो होती है उन सभी घोंसलों को देखती है, जो सबसे अच्छा घोंसला होता है उसमें वो अपना अंडा देती है। नेक्स्ट पॉइंट है कौए, गिलहरी, बिल्ली और चूहे मौका देखते ही अंडा चुरा लेते हैं, है ना। कौए, गिलहरी, बिल्ली और चूहे मौका अगर उसको मिल गया तो अंडा चुरा कर भाग जाता है। एक पक्षी ऐसा जिसकी दुम पर पैसा, सिर में दुम तक दिखे नीला ही नीला, राष्ट्रीय पक्षी ये मोर है। पक्षी केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं। जब अंडे, अंडों से बच्चे निकल जाते हैं तो वो घोंसला छोड़कर उड़ जाता है, है ना। पक्षी घोंसला का यूज सिर्फ और सिर्फ अंडा देने के लिए करता है। जब अंडा से बच्चे निकल जाता है तो घोंसला वो छोड़ देता है। गाय के गाय के बारे में अब दिया गया है। गाय के आगे के दा छो दांत छोटे होते हैं, गाय के जो आगे का दांत होता है वो छोटे होते हैं और पत्तों को काटने के लिए छोटे जो दांत होते हैं वो किस लिए, तो पत्तों को काटने के लिए। घास चबाने के लिए पीछे के दांत चिमटे और बड़े होते हैं, है ना। जो इसके घास चबाने के लिए जो दांत होता है वो पीछे होते हैं, बड़े बड़े और चपटे होते हैं, लेकिन आगे का जो दांत होता है वो छोटा होता है और उससे क्या करता है, घास को काटने का काम करता है, ठीक है। बिल्ली के दांत नुकीले होते हैं। बिल्ली के दांत कैसे होते हैं, नुकीले होते हैं, जो मांस को फाड़ने और काटने के काम में आते हैं, ठीक है। सांप, सांप के दांत होते तो नुकीले हैं पर वह अपने शिकार को दबाकर नहीं खाता बल्कि पूरा निगल जाता है। सांप का जो दांत है नुकीला होता है पर वो शिकार को, जो शिकार करता है उसे चबा चबा कर नहीं खाता है, उसे क्या करता है, पूरा निगल जाता है, ठीक है। गिलहरी, गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। इसकी ये विशेषता है कि गिलहरी का जो दांत होता है वो हमेशा बढ़ते रहता है। दांतों से काटने और कुतरने के कारण इनके दांत घिसते हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ है। गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, दांतों से काटने और कुतरने के कारण इनके दांत घिसते रहते हैं। अगर गिलहरी कुतरने और काटने के काम नहीं करता तो उसका दांत बहुत बड़ा हो जाता। खैर ये जो है दांतों से काटने और कुतरने का काम करते रहता है, इसलिए इसका जो दांत है घिसते रहते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है मानव समा, मानव सामने के दांत से अमरूद जैसे फल खाते हैं, पीछे के दांत से रोटी चबाते हैं। तो मानव जो है वो जो उसका जो सामने का दांत होता है, यानी ऊपर और नीचे के जो दांत होता है आगे वाला, उससे वो खाने का काम करता है और जिस जैसे हम लोग अमरूद वगैरह खाते हैं उस तरह से खाने का काम करता है और चबाने का जो काम है वो पीछे वाला दांत करता है। ओके, और यहाँ पंछियों के पंजे है, जैसा काम वैसा पंजे, जैसा जैसा काम पंछी करता है उसके लिए वैसा वैसा ही पंजे प्रकृति के रूप से दिया जाता है। तो पानी में तैरने के लिए जो पंजा होता है इस प्रकार होता है। टहनियों को पकड़ने के लिए देखिए किस तरह से पंजे होते हैं ताकि वो गिरे नहीं। इसके पांच इस तरह से फिंगर्स की तरह निकला हुआ रहता है ताकि टहनी को वो जकड़ सके। शिकार पकड़ने के लिए उसका इस तरह से पंजा होता है।
पेड़ पर चढ़ने के लिए इस तरह का पंजा है, ज़मीन पर चलने के लिए जैसे हम लोग ज़मीन पर चढ़ते हैं तो इस तरह का पंजा मिलता जुलता सा है, है ना। पक्षियों के चोंच जैसा खाना वैसी चोंच, उसी तरह से अब चोंच की बात आ गई कि जो जो पंछी जैसे खाना खाता है, जो जो चीज़ खाता है उसके अनुसार ही उसके चोंच होते हैं। That means हम कह सकते हैं कि अपने चोंच के अकॉर्डिंग ही वो खाना खाता है। मांस चीरने फाड़ने वाले जो पंछी होते हैं उसके चोंच इस तरह से होते हैं। लकड़ी में छेद करने वाले जो होते हैं ड्रिलिंग के तरह होता है, और फूलों का रस चूसने वाले इस तरह से कुछ उसका चोंच होता है। काटने के लिए इस तरह और बीजों को दबाकर तोड़ने के लिए इस तरह का चोंच होता है। कीड़े में छानबीन करके कीड़े खोद कर निकालने के लिए देखिए ये इतना बड़ा चोंच होता है इसका। नेक्स्ट चैप्टर है सेवनटीन नंबर, नंदिता मुंबई में। ठीक है, तो नंदिता कहाँ है? ये मुंबई में है, उसकी कहानी यहाँ है। नंदिता को गांव में माँ को मुंबई क्यों लाना पड़ा? उत्तर है नंदिता को गांव में, गांव से माँ को मुंबई इलाज कराने के लिए लाना पड़ा। तो मुंबई क्यों लाना पड़ा? तो इलाज करवाने के लिए लाना पड़ा। ओके, मामा की बस्ती के टॉयलेट में जाने पर नंदिता को पहले मितली आती थी, क्यों? स्वाभाविक सी बात है, वो गंदा होगा इसलिए उसे मिल मितली आती होगी। मितली मीन्स वोमिटिंग, है ना। इस तरह से कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है, आप इसे देख लेंगे। नेक्स्ट चैप्टर पर हम लोग चलेंगे, पानी कहीं ज़्यादा कहीं कम, है ना। पानी कहीं ज़्यादा और कहीं कम। अब इसके बारे में हम लोग जानेंगे कि पानी कहीं ज़्यादा और पानी कहीं कम, इसका मतलब इसमें कहना क्या चाह रहा है। तो स्वाभाविक सी बात है, पानी से रिलेटेड ही बातों इसमें डिस्कस किया गया होगा। तो नल्ला मरा आंध्र प्रदेश पानी के बदले कोल्ड ड्रिंक पी रहे थे, है ना। तो पानी के बदले क्या पी रहे थे? कोल्ड ड्रिंक पी रहे थे। बाजार गांव महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में वाटर पार्क था। महाराष्ट्र में क्या था? वाटर पार्क था। कफ परेड मुंबई में इस इलाके में पानी का पाइप, पानी पीने का पानी पाइप से आता है। तो कफ परेड जो है मुंबई में इस इलाके में पीने का पानी जो है वो भी पानी पाइप से ही आता है। गंदे पानी पीने से क्या-क्या होता है जो आप देख लीजिए, ये इम्पोर्टेंट है कि गंदे पानी पीने से क्या-क्या हो सकता है। तो दस्त, उल्टी, पेशाब में पीलापन, पेट दर्द, बुखार और शरीर में पीलापन और हैजे होते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि गंदे पानी पीने से हैजा होता है।
दस्त का उपाय, अगर दस्त है तो कैसे हम उसे ठीक कर सकते हैं? तो नमक शक्कर का घोल, एक गिलास पानी, पीने का पानी उबाल कर ठंडा करें, इसमें एक छोटा चम्मच शक्कर घोलें, चुटकी भर नमक डालें और इस घोल को चख कर देखें। इसका स्वाद हमारे आंसुओं के स्वाद से से ज़्यादा नमकीन नहीं होना चाहिए, है ना। तो इस तरह से आप इसका घोल बनाकर आप जब इसे पिएंगे तो दस्त कम हो जाएगा। बच्चों ने उठाया पहला कदम। बच्चों ने क्या पहला कदम उठाया उसको हम लोग देखेंगे कि बच्चों ने उठाया पहला कदम। कर्नाटक के होलगुंडी गांव के लोगों ने पानी की कमी की आदत पड़ गई थी। वहाँ की जो लोग थी थे उन्हें पानी की कमी की आदत पड़ गई थी, क्योंकि उन्हें बहुत दिन से पानी की ही कमी महसूस हो रही। तो जैसे जैसे आदमी को कोई चीज़ अगर कम ही मिलता है तो बहुत दिन तक उसी तरह से रहने पर उसे आदत पड़ जाती है। तो बारिश के दिनों में ही कुओं में पानी रहता था। पिछले तीन साल में बारिश की क, की कमी से वहाँ सूखा पड़ गया, है ना। कुछ तीन साल से वहाँ बारिश नहीं हुई थी, इसलिए क्या हुआ, सूखा पड़ गया। कहाँ की बात हो रही, कर्नाटक के होलगुड़ी गांव में, है ना। तो पहाड़ी के ऊपर एक टंकी थी। पहाड़ी के ऊपर क्या थी, एक टंकी थी जिसमें बारिश का पानी भरा रहता था। लेकिन अब टंकी कीचड़ पत्थर से भरी थी, क्योंकि बारिश तीन साल से नहीं हुई थी। बच्चों की पंचायत का नाम है भीमा संघ। यह इम्पोर्टेंट है, भीमा संघ। उन्होंने सबसे पहले टंकी को साफ किया, फिर उसकी दीवार की दरार को भर कर उसे मजबूत बनाया, है ना। उतना दिन जो तीन साल से उसमें बारिश नहीं हुआ था तो वो क्या हुआ, सूखा पड़ गया, पत्थर भर गया था उसमें, कीचड़ भर गया। तो उसको पहले साफ सफाई किया, मरम्मत किया और आसपास नए छायादार पेड़ लगाए और पुराने पेड़ों को पानी पानी दिया, घास भी लगाई, फिर सब ठीक हो गया। भीमा संघ आज भी है। तो क्या हुआ कि वहाँ पेड़ लगाया गया और पहले जो पेड़ था वहाँ उसमें पानी डाला गया ताकि सब हरा भरा हो जाए, तो वहाँ का जो वातावरण था उसमें सुधार आया, ठीक ना। तो वो भीमा संघ जो है आज भी वहाँ मौजूद है। अब ये नेक्स्ट चैप्टर है नाइनटीन नंबर, जड़ों का जाल। ये जड़ों का जो जाल है ये बरगद पेड़ में होता है और इसके बारे में ही यहाँ पर दिया हुआ है। घास की जड़ों के अपेक्षा मटर की बेल नाजुक होती है, है ना। इसका मतलब कहना है कि घास की जो जड़ होती है वो मजबूत होती है, है ना। पीपल का पेड़ दीवार पर भी उग जाते हैं। हम लोग सभी देखते हैं कि दीवार पर छोटा सा पीपल के पेड़ उग जाते हैं। पौधे जड़ों द्वारा पानी लेते हैं। पौधे जो है वो जड़ों द्वारा पानी लेते हैं। पेड़ काटने के खिलाफ कानून है। पेड़ काटने के खिलाफ कानून है। पेड़ काटने से पहले इलाके के सरकारी दफ्तर से लिखित मंजूरी लेनी पड़ती है। ठीक है, पेड़ काटने के खिलाफ क्या है? कानून है। अगर आप पेड़ काटना चाहते हैं तो आपके इलाके के जो सरकारी दफ्तर है, सरकारी ऑफिस है, वहाँ से मंजूरी लेना पड़ेगा, तब जाकर आप पेड़ को काटेंगे। बरगद के पेड़ में जान लीजिए कि बरगद का पेड़ क्या है। बरगद के पेड़ के लटकन असल में इसकी जड़ है, वे टहनियाँ से निकलती है और बढ़ते बढ़ते ज़मीन के अंदर चली जाती है। मान लीजिए कि ये बरगद बरगद का पेड़ है, अब इसमें क्या होती है, इसकी टहनियाँ यहाँ से निकलती है और ज़मीन में टच कर जाती है। इस तरह से ढेर टहनियाँ निकलती है और ये ज़मीन में टच कर जाती है। तो ये टहनियाँ जो है इसके लिए बहुत हेल्पफुल होता है। ये टहनियाँ इसको सपोर्ट करता है। किस लिए सपोर्ट करता है कि वो खंभों की तरह इसे सहारा देती है और उसे मजबूती से जकड़ा हुआ रहता है, जिससे वो बरगद का पेड़ जो है उसे नुकसान जल्दी नहीं होता है, है ना। तो बरगद का जो पेड़ है इसकी जो लटकन होती है असल में इसकी जड़ है वे टहनियाँ से निकलती है। इसकी जो जड़ है वो कहाँ से निकलती है? तो टहनियाँ से निकलती है और बढ़ते बढ़ते ज़मीन के अंदर चली जाती है। ये बढ़ते बढ़ते कहाँ जाती है? तो ज़मीन के अंदर चली जाती है। ये मजबूत खंभों की तरह सहारा देती है। किसको मजबूत खंभों की तरह सहारा देती है? तो ये पेड़ को सहारा देती है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? रेगिस्तान ओक। रेगिस्तानी ओक। अब रेगिस्तानी ओक के बारे में हम लोग जानेंगे कि ये रेगिस्तानी ओक क्या है। ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। रेगिस्तानी ओक जो है कहाँ पाया जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि रेगिस्तानी ओक कहाँ पाया जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इसकी जो ऊंचाई होती है वो दीवार के बराबर होती है। इस पर पत्तियां बहुत कम होती है। ओक की ये विशेषता है कि इसकी जो पत्तियां होती है बहुत कम होती है। ठीक है, इसके जड़ें यदि ऐसे तीस पेड़ पानी तक नहीं पहुंचे, जमीन पर लाइन में लिटा दिए जाएं, इतनी गहरी होती है। That mean इसका जो जड़ होता है, आप तीन पेड़ लगा देंगे लाइन बाई लाइन, एक पे एक, एक पर एक, तो उतना गहरा तक इसका जड़ जाता है। ठीक, इस इलाके में पानी नहीं होता है। इस जहाँ रेगिस्तान है वहाँ पानी नहीं होता है, इसीलिए इसके इसका जो नाम है ओक जो है, इसके आगे रेगिस्तानी ओक लगाया गया है, क्योंकि यहाँ रेगिस्तान होता है और पानी नहीं मिलता है। तो इसका जो जड़ होता है वो तीन पेड़ गहरा तक मिट्टी के अंदर जाता है और इस इलाके में पानी नहीं होता है तो यहाँ के लोग इसके तने के अंदर पतला पाइप डालकर पानी निकाल लेते हैं, है ना। ये इतना अंदर चला जाता है जहाँ वाटर का सोर्स है, तो वहाँ का जो आदमी है वहाँ पानी नहीं मिलता है, तो वहाँ के आदमी इसका यूज करते हैं। क्या कैसे यूज करते हैं? तो इसके तने के अंदर पतला पाइप डालकर पानी निकाल लेते हैं। कौन सा पेड़ से पानी निकाला जाता है ऑस्ट्रेलिया में? तो रेगिस्तानी ओक से निकाला जाता है, ठीक ना। नेक्स्ट चैप्टर है ट्वेंटी नंबर, मिलकर खाएं, है ना। यहाँ किस क्या नाम दिया गया है? मिलकर खाएं। तो कक्षा में पार्टी करवाने के कारण बच्चों को मिलजुल कर एक साथ बैठकर खाने का अवसर देना है, है ना। अगर आप कक्षा में पार्टी करवाने का फंक्शन कुछ किए हैं तो उसका मतलब है कि मिलजुल कर एक सामाजिक वातावरण, पारिवारिक वातावरण वहाँ डेवलप होगा। बच्चों एक दूसरे के साथ घुल मिल कर बैठने के लिए, बोलने के लिए, एक दूसरे को हेल्प करने के लिए सीखेंगे। इसके लिए बच्चों को नाच गान, नाटक जैसे कार्यक्रम तैयार करने के लिए भी प्रेरित किया जाता है, उसे मोटिवेट किया जाता है डांस के लिए, सॉन्ग के लिए, नाटक के लिए और अनेक प्रकार का परफॉर्मेंस करने के लिए उसे तैयार किया जाता है। बिहू क्या है? बिहू जो है असम में मनाया जाता है। बिहू एक फेस्टिवल है और बिहू का त्यौहार असम राज्य में मनाया जाता है। सबसे पहला ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बिहू कहाँ मनाया जाता है? तो असम में मनाया जाता है। यह त्यौहार चावल की नई फसल काटने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। ये त्यौहार जो है किस लिए मनाया जाता है? तो चावल की जो नई फसल है उसे काटने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, है ना। रात में भोजन से पहले घास और बांस से भेला घर बनाकर तैयार रहते हैं। रात को जलाने के लिए लकड़ी, बांस और मेजी का इंतजाम किया जाता है। मांस, मछली और सब्जियों तथा शकरकंदी को भून कर बनाते हैं। शाम को सभी को चाय और पीठा भी खाने को देते हैं। इस तरह से बिहू असम में मनाया जाता है। तो दो बात यहाँ याद रखेंगे आप लोग, यहाँ दो बात इम्पोर्टेंट है कि बिहू कहाँ मनाया जाता है? असम में मनाया जाता है। किस, किस अवसर पर मनाया जाता है? तो वहाँ जो धान की नई फसल होती है उसकी कटाई के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है उरुका। उरुका क्या है? तो बिहू से पिछले दिन की शाम को कहते हैं। उरुका जो है बिहू के पिछले दिन के शाम को उरुका कहा जाता है। That mean ये उरुका भी है जो असम में ही मनाया जाता है। इसमें पूरे गांव के लोग रात को एक साथ खाना खाते हैं, है ना। ये उरुका जो है बिहू के पिछले दिन शाम को मनाया जाता है। इसमें पूरे गांव के लोग इकट्ठा होकर खाना खाते हैं। बोरा और चेवा चावलों के दो प्रकार है। ये दो टाइप्स है राइस का, बोरा और चेवा, जो पकाने के बाद चिपचिपे हो जाते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि चावल का दो प्रकार कौन कौन सा है, तो यहाँ होगा बोरा और चेवा। ये पकाने के बाद कैसा हो जाता है? तो चिपचिपे हो जाते हैं। इसे कहाँ खाया जाता है? तो इसे असम में खाया जाता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है चेवा। चावल तैयार करने के दौरान पहले ताऊ यानी कढ़ाई को आग पर रखकर उसमें पानी उबालेंगे और फिर उसमें भींगे हुए चावल डाल दिए जाते हैं और उस उसे केले के पत्तों से ढक देते हैं। रात में इसे खाते हैं। इसे कैसे तैयार किया जाता है? तो पहले कढ़ाई में, कढ़ाई को आग पर रखकर उसमें पानी उबाले उबाल लिया जाता है, फिर भींगे हुए चावल डाल दिया जाता है और उसे केले के पत्तों से ढक दिया जाता है और रात में इसे खाया जाता है। इस त्यौहार पर औरतें ज़्यादातर पीले कपड़े पहनते हैं, है ना। तो बिहू जो त्यौहार होता है उसमें औरतें जो होती है वो पीले कपड़े पहनती है, रंग बिरंगी मेखला चादर भी पहनती है। भेला घर जलाकर सभी उसके चारों ओर खूब नाचते हैं, है ना। अपने अपने तरह से वो पर्व त्यौहार मनाते हैं। सुबह मेजी जलाते हैं। सुबह क्या करते हैं तो मेजी जलाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, इस त्यौहार में खाना ज़मीन पर बैठकर केले के पत्ते में परोसा जाता है। तो खाना क्या चीज़ में खाया जाता है? तो केले के पत्ते पर, और कहाँ बैठकर? ज़मीन पर बैठकर खाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों का हक, मिड डे मील। यहाँ बच्चों का जो हक है वो मिड डे मील की बात कही गई है। तो कुछ साल पहले हमारे देश की सबसे बड़ी अदालत, जो सबसे बड़ी अदालत है, ने एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया। क्या फैसला सुनाया था कि प्राइमरी स्कूल के सभी बच्चों को पका हुआ गर्म खाना मिलनी चाहिए। यह सभी बच्चों का अधिकार है। मिड डे मील जो है बच्चों का अधिकार है, ठीक है। तो ये अधिकार दिया गया था। दीदी मोनी के ऑफिस से बाहर लिखा होता है, कभी भात सुक्तो तो कभी लूची और छोला दाल। इस तरह का तरह तरह का मिड डे मील में खाना दिया जाता है। यह असम की बात हो रही है तो असम में इस तरह का खाना दिया जाता है। नेक्स्ट चैप्टर है खाना और खिलाना। खाना और खिलाना ये ट्वेंटी वन नंबर चैप्टर है और इसमें सबसे पहले हम लोग पात्र को देखेंगे कि इसमें कितने पात्र शामिल किया गया है, क्योंकि पात्र से भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। तो खाना और खिलाना जो चैप्टर है इसमें पात्र कौन कौन सा है और कितने पात्र हैं जो देखिए। दिव्या, स्वास्तिक और मनप्रीत, गुरनूर और मनजीत सिंह, ये पांच पात्र इसमें शामिल किए गए हैं। ठीक है, गुरुद्वारे में सभी सिर ढके रहते हैं। गुरुद्वारे में जो जो भी आदमी होता है वो अपना सिर ढका हुआ रहता है। दर अरदास के बाद सभी को कड़ाह प्रसाद दिया जाता है। तो अरदास होने के बाद, वहाँ पूजा आरती होने के बाद कड़ाहा जो प्रसाद होता है उसे दिया जाता है। कड़ाहा प्रसाद जिसे हलवा कहते हैं हम लोग, तो बड़ी बड़ी सी कड़ाही में आटा घी से भूनकर बनाते हैं। गुरुद्वारे में एक साथ मिलकर खाना खाने और पकाने को लंगर कहते हैं। लंगर किसे कहते हैं? तो गुरुद्वारे में एक साथ मिलकर खाना पकाने और खाने को क्या कहते हैं? लंगर कहते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है दुनिया मेरे घर। दुनिया मेरे घर, सबसे पहले पॉइंट इसमें टीवी आता है। टीवी पर कौन सा प्रोग्राम देखें? झगड़ा, भाई क्रिकेट, माँ न्यूज और आंटी सीरियल, छोटी सुसन गाने का प्रोग्राम, मैरीटा कार्टून, लेकिन चला पापा के पसंद का फुटबॉल मैच। ये टीवी सीरियल्स के बारे में दिया है कि टीवी देखने के लिए घर में सबका चॉइस बता रहा है कि सभी आदमी का जो चॉइस है वो अलग अलग होता है। यहाँ पर और थोड़ा सा आप साइकोलॉजी से इसको जोड़ सकते हैं कि हर व्यक्ति में इंडिविजुअल डिफरेंस होता है और उसी के कारण उसका जो इंटरेस्ट होता है वो अलग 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 होता है। इसलिए व्यक्तिगत विभिन्नता को ध्यान में रखकर बच्चों को शिक्षा देना चाहिए। इस लेसन में ये अलग अलग दिखाने का मतलब यही है। प्रतिभा अपनी सहेली के साथ सात बजे घर दौड़कर पहुंचती है, लेकिन भाई संदीप और संजय नुक्कड़ पर दोस्तों के साथ खेलता है। प्रतिभा जो है वो अपनी सहेली के साथ सात बजे घर दौड़कर पहुंचती है, लेकिन भाई जो उसका है वो संजय नुक्कड़ पर दोस्तों के साथ खेलता है। ठीक है, नेक्स्ट इसका पॉइंट है फली।
फली क्या होता है? नाजू और उसके दोस्त पीलू मामी के साथ समुद्र तट पर पानी और रेत से खेल, फिर आकाशी झूले में चक्कर लगाए, भेल पूरी खाई, गुब्बारे खरीदे, बाद में ठंडी ठंडी कुल्फी खाई। कुल्फी वाले गलती से सात के बजाय पाँच के ही पैसे मांगे, लेकिन पीलू मामी ने सही हिसाब समझाया और सात के ही पैसे दिया। यहाँ देखिए होनेस्ट की बात कह रहा है कि बच्चे सारे ऐश मौज किए, लेकिन जो जिसके जिसके पास से उन्होंने इतने सारे सामान खरीदा था और वो गलती से सात पैसा हो रहा था, सात के जगह पर पाँच ही पैसा मांगा, लेकिन उसकी जो माँ थी वो अपने ईमानदारी को वहाँ दिखाती है और उसे समझाती है कि आपका सात पैसा हुआ था, इसलिए ये आप सात पैसा रखिए, ठीक है। अक्षय को अपनी दादी माँ से बहुत लगाव है। अक्षय को अपनी दादी माँ से बहुत लगाव है। दादी माँ अक्षय के दोस्त अनिल को भी पसंद करती है, लेकिन उसके यहाँ कुछ भी खाने से मना करती है। एक दिन वॉलीबॉल का मैच के बाद सभी उसके घर गए, उसकी माँ ने पानी दिया। अब अक्षय क्या करे? यहाँ पर सोचने वाली बात है कि अभी भी बहुत सारे आदमी एक दूसरे के घर में खाने से इनकार करते हैं, तो वही इस चैप्टर में समझाया गया है। इस चैप्टर में इस कहानी के थ्रू बताया गया है कि हमारे जो समाज है उसमें इस तरह के अभी भी मान्यता है। नेक्स्ट पॉइंट है मीना और रितु। स्टापू खेल के बारे में हम लोग three EVS class three NCERT book EVS के बुक में देखे थे स्टापू के बारे में। तो स्टापू के बारे में यहाँ भी थोड़ा सा जिक्र किया गया है कि मीना और रितु स्टापू खेल कर घर लौट रहे थे। चलो ना मेरे घर चलो। रितु ने मीना से अपना हाथ छुड़वाया और बोली, तुम्हारे मामा से मुझे डर लगता है, हाथ भी पकड़ते हैं तो मुझे अच्छा नहीं लगता। यह कहकर रितु अपने घर चली जाती है। तो यहाँ व्यवहार की बात कर रहा है कि आदमी का जो बिहेवियर है उसको यहाँ दिखाने का काम कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है, कुछ बच्चों के अनुभव ऋतु की तरह के हो सकते हैं और कक्षा में इन पर चर्चा होने से बच्चों को अपने अनुभवों के बारे में सोचने का मौका मिलेगा। इससे उसका धीरज भी बंधेगा और शिक्षक के प्रति विश्वास भी बढ़ेगा। नेक्स्ट चैप्टर है पोचमपल्ली। तो पोचमपल्ली जो है वो एक जगह का नाम है। पोचमपल्ली जिला आंध्र प्रदेश में एक गांव है मुक्तापुर।
जिस ज़िले में ज़्यादातर परिवार बुनकर हैं, पोचमपल्ली के जो जिला है वो आंध्र प्रदेश में एक गांव है, वहाँ का जो अधिकतर जो परिवार होते हैं वो बुनकर होते हैं, इसलिए इस बुनाई में पोचमपल्ली नाम से पहचाना जाता है। इसलिए इस बुनाई को यहाँ के जो आदमी बुनाई करते हैं उसके बुनाई को पोचमपल्ली नाम से जाना जाता है। That means यह भी हम कह सकते हैं कि वहाँ की जो बुनाई होती है उसे पोचमपल्ली नाम दिया गया है। ठीक है, बानी और प्रसाद के अम्मा अप्पा ने अपने परिवार के बड़ों से यह बुनाई सीखी है। ये पारिवारिक रूप से एक दूसरे से खुद ब खुद सीखते जाते हैं। इसे सीखने के लिए उसे कुछ स्पेशल ट्रेनिंग नहीं लेना पड़ता है, वो अपने परिवार से देखकर ही सीख जाते हैं। जिस तरह से हम लोग ने डिस्कस किया था मधुबनी पेंटिंग, यहाँ पोचमपल्ली भी उसी तरह का है। यहाँ वहाँ पेंटिंग होती थी और यहाँ बुनाई हो रही है। यहाँ भी कोई ट्रेनिंग नहीं ली जाती है, वहाँ भी कोई ट्रेनिंग नहीं दी जाती थी। बच्चे खुद अपने पेरेंट्स से ये सीख लेते थे। और यहाँ भी यहाँ का जो आदमी है, जो फैमिली है, वो अपने फैमिली से ही बुनाई के काम सीख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है पारंपरिक व्यवसाय अधिकतर घर में ही सीखे जाते हैं। जो हमारा पारंपरिक व्यवसाय होता है, ट्रेडिशनल व्यवसाय होता है, वो घर में ही सीख ली जाती है। उसके लिए कुछ स्पेशल ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं होती है। इनमें पोचमपल्ली कारीगरी की तरह सबसे बहुत सारे हुनर सीखने होते हैं। अन्य पारंपरिक व्यवसाय जैसे कालीन बनाना, खिलौने बनाना, इत्र बनाना इत्यादि, ये सारे भी व्यवसाय हैं। इतने सारे व्यवसाय और भी व्यवसाय इसमें है, तो वो सारे हैं ट्रेडिशनल व्यवसाय है जिसको बच्चे अपने पेरेंट्स से ही सीख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है पोचमपल्ली शहर से धागे की लड़ियाँ लाते हैं और अम्मा लड़ियाँ को उबालते पानी में डालकर उसकी गंदगी और धाग धोती है, दाग धोती है। फिर सब मिलकर धागों को सुंदर रंगों में रंगते हैं और सुखाकर उनकी गट्ठी बनाती है। धागे की गट्ठियाँ करंधे पर लपेटी जाती है, फिर इसमें कपड़े बुने जाते हैं। रेशम का धागा तो रेशमी कपड़ों, साड़ियाँ और सूट के लिए कपड़े बुने जाते हैं। तो ये जो है लड़ियाँ को उबाला जाता है पहले, उसके बाद उसको गर्म पानी में डालकर उसकी गंदगी और दाग जो होता है उसे निकाल दिया जाता है। फिर उसे उस धागे को सुखाकर उसकी गट्ठी बनाई जाती है। गट्ठी बनाने के बाद उसे करंधों पर लपेटी जाती है और कपड़ा बुनाई की जाती है। फिर इसमें कपड़े बुने जाते हैं और रेशम की जो धागा है वो रेश रेशम के धागा का यूज़ रेशमी कपड़ों के लिए होता है।
जैसे साड़ियाँ या सूटों के लिए किया जाता है। सूती धागे से भी साड़ियाँ बनते हैं और कपड़े के थान चादरें बुनाई की जाती है। भारत के कई इलाकों में कुछ खास चीज़ें बनाई जाती है, जैसे कुल्लू की शाल। भारत की कुछ इलाके जो है उसमें खास चीज़ें बनाई जाती है, उसके लिए वो पॉपुलर है, जैसे में कुल्लू की शाल, मधुबनी पेंटिंग, असम की सिल्क और कश्मीरी कढ़ाई। इस पॉइंट को आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भारत के कई इलाके हैं जिसमें कुछ खास तरह की चीज़ें बनाई जाती है, जैसे कुल्लू की शाल, मधुबनी पेंटिंग और असम की सिल्क, कश्मीरी की कढ़ाई। ओके, नेक्स्ट चैप्टर है ट्वेंटी फोर दे दूर देश की बात। तो दूर देश की बात है तो यहाँ इसका जो चैप्टर का नाम है, इसके अंदर हम देखेंगे मलयालम में चिट्टप्पन। तो मलयालम में जो चिट्टप्पन है वो क्या है? पिता का छोटा भाई कुंजमा, पिता के छोटे भाई की पत्नी यानी चाची को कहा जाता है। ठीक है, तो चिट्टप्पन किसे कहा जाता है? पिता पिता के छोटे भाई यानी अंकल अंकल को चिट्टप्पन कहा जाता है और पिता के छोटी छोटे भाई की पत्नी यानी चाची को क्या कहा जाता है? तो कुंजमा कहा जाता है। क्लियर? पिता के छोटे भाई यानी अंकल अंकल को मलयालम में क्या कहा जाता है? तो चिट्टप्पन कहा जाता है और आंटी को क्या कहा जाता है? तो कुंजमा कहा जाता है। अबू धाबी, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है। अबू धाबी, अबू धाबी और उसके आसपास के देश रेगिस्तान इलाके में है। ठीक है, अबू धाबी और इसके जो आसपास के जो देश है ये कौन सा इलाका में है? तो रेगिस्तान इलाका में है। रेगिस्तान जहाँ भी रहता है वहाँ बारिश नहीं के बराबर होती है, तो यहाँ भी क्या होगा कि बारिश नहीं होती है। ठीक है, यहाँ वहाँ रते, रतेल रेतीली ज़मीन के नीचे तेल होता है, इसलिए वहाँ पेट्रोल आसानी से मिल जाता है, पानी से भी सस्ता। ठीक है, अबू धाबी में पेट्रोल पानी से सस्ता है क्योंकि पानी वहाँ बहुत कम मिलता है और पेट्रोल ज़्यादा। अबू धाबी सिर्फ खजूर के पेड़ दिखाई देते। अबू धाबी जो है वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ खजूर के पेड़ दिखाई देते हैं। अबू धाबी की मुद्रा जो है दिरहम है। अबू धाबी की मुद्रा क्या है? तो दिरहम है। वहाँ ज़्यादातर लोग अरबी भाषा बोलते हैं। अबू धाबी के लोग कौन सा भाषा यूज करते हैं? तो अरबी भाषा यूज करते हैं। ज़्यादातर गर्मी की वजह से वहाँ के लोग ढीली ढाली सूती कपड़ा पहनना पसंद करते हैं। रेगिस्तान है तो वहाँ गर्मी ज़्यादा होने के कारण वहाँ के जो लोग हैं वो ढीली ढाली सूती कपड़े, कॉटन क्लॉथेस को यूज करना ज़्यादा ज़्यादा लाभकारी समझते हैं, इसलिए वहाँ सूती कपड़ा यूज किया जाता है और पूरा शरीर और सिर भी ढक कर रखा जाता है। रेत के टीले, रेत के टीले क्या है? तो अबू धाबी से भारत हवाई जहाज़ से दो घंटे में आ सकते हैं। आप अगर चाहें तो अबू धाबी से भारत आएंगे हवाई जहाज़ से तो कितने टाइम कंज्यूम होगा? दो आवर्स, है ना। तो ऊपर से देखने पर रेत का रंग कभी सफ़ेद, कभी भूरा और कभी पीला, कभी लाल, कभी काला दिखाई देता है। ठीक है, तो अबू धाबी में रेत ही रेत दिखाई पड़ता है और जब जा आप जहाज़ से देखेंगे, ऊपर से देखेंगे इसे, इस रेत को, तो ये कभी इसका रंग जो है कई रंगों में दिखता है, कभी सफ़ेद, कभी भूरा, कभी पीला, कभी लाल और कभी काला भी दिखाई देता है। कभी-कभी इन्हें रेत के पहाड़ भी दिखाई देते हैं, रेत के टीले भी कहते। इस रेत के पहाड़ को क्या कहा जाता है? तो रेत के टीले कहा जाता है। ठीक है, अब इसमें कुछ क्वेश्चंस दिया हुआ है, ये कौन से देश के नोट हैं? तो ये भारत देश के नोट हैं। तुम कैसे जानोगे? नोट पर भारतीय रिजर्व बैंक लिखा हुआ रहता है। नोटों पर किसकी तस्वीर बनी होती है? तो नोटों पर महात्मा गांधी की तस्वीर बनी होती है। क्या नोटों पर मूल्य के अलावा और भी नंबर लिखे होते हैं? तो हाँ, नोटों के पर मूल्य के अलावा और भी नंबर लिखे रहते हैं, जैसे सीरियल नंबर भी लिखे होते हैं। क्या दो नोटों पर एक ही नंबर छपा हो सकता है? नहीं, दो नोटों पर एक ही नंबर छपा नहीं हो सकता है। एक दस रुपये के नोट को ध्यान से देखो, इस पर लिखी कितनी भाषाओं को तुम पहचान सकते हो? इसमें मैं हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत पहचान सकती हूँ। शायद आप लोग भी इतना ही पहचान सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत। इसके अलावा और भाषा हम लोग नहीं पहचान सकते हैं। किसी एक नोट पर लिख लिखे बैंक का नाम देखो तो नोट पर जो लिखा बैंक का नाम होता है वो भारतीय रिजर्व बैंक होता है। यहाँ से कभी-कभी एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। यहाँ पर आप देख लेंगे कि जो तुलनात्मक यहाँ दिया हुआ है जलवायु और मौसम केरल का और अबू धाबी का। ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर है चटपटी पहेलियाँ। तो यहाँ चटपटी पहेलियाँ जो है, केरल के आंगन में सरसों मसालों का बगीचा होता है। केरल के आंगन में कैसा बगीचा होता है? तो मसालों का बगीचा होता है, जहाँ तेज पत्ता, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च आदि होते हैं। गरम मसाला गरम मसाला कई मसालों का पिसा पाउडर जैसे जीरा, इलायची, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी, तेज़पत्ता आदि के पत्ते जो होते हैं सभी को मिलाकर गरम मसाला बनाया जाता है, जिसे हम लोग सब्जी में यूज करते हैं। आलू की चटपटी चाट हमें चाहिए तो आ, उबले हुए आलू, उसमें नमक, लाल मिर्च, आमचूर अथवा नींबू, भुना जीरा और काला नमक, गर्म मसाला, हरा धनिया और चाट का स्वाद बनाने के लिए उबले हुए आलू को आलू छिलकर थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और काला नमक और गर्म मसाला डालें और आलू को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च और आमचूर या नींबू डालें। आलू को अच्छी तरह से हिलाएं। इसके ऊपर कटा हुआ हरा धनिया डाल दें। अब बन गया। तो आप इसको बनाकर खा भी सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ पहेलियाँ दिया हुआ है, अब इसको पढ़ लीजिएगा, इसमें आंसर भी दिया है। आज का नेक्स्ट चैप्टर है और लास्ट चैप्टर है फौजी वहीदा। ये इम्पोर्टेंट चैप्टर है आज का। लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म। वहीदा को प्रिज्म नाम पापा से मिला है। वहीदा को प्रिज्म नाम किससे मिला है? तो उसके पिताजी से मिला है। प्रिज्म ऐसा कांच होता है जो सात रंग दिखता है, जिसमें सात रंग दिखता है उसे प्रिज्म कहते हैं। वे चाहते थे कि मैं इसी तरह अपनी पहचान बनाऊं। वे चाहते थे कि मैं इसी तरह से अपनी पहचान बनाऊं। वहीदा प्रिज्म जम्मू कश्मीर की रजौरी जिले की जिले के थाना मंडी नाम में बहुत छोटे गांव से है। ठीक है, वो कहाँ से है? तो जम्मू कश्मीर के रजौरी जिले के थाना मंडी नाम के एक छोटे से गांव से है। उन्होंने यह सरकारी स्कूल से पढ़ाई की। उन्होंने यहाँ कौन से स्कूल से पढ़ाई की थी? सरकारी स्कूल से पढ़ाई की थी। नानी के घर रजौली से इन्होंने बारहवीं की एक पढ़ाई की। इन्होंने बारहवीं की पढ़ाई कहाँ से की? तो रजौरी से की, जहाँ इनके नानी घर था। ये तीन बहनें थीं। इनकी बहन जम्मू पुलिस में है और उन्होंने जम्मू मेडिकल कॉलेज से पाँच साल में एम बी बी एस की परीक्षा पास की। इनकी बहन जो है पाँच साल में एम बी बी एस की परीक्षा पास की। बहुत ही बड़ा सपना था स्कूल के समय में ये कैंपों में भी जाती थी, पहाड़ पर चढ़ती थी और गर्ल गाइड भी थी। ये गर्ल को गाइड भी करती थी, ठीक ना। डॉक्टर बनने के बाद सेना में भर्ती होने के लिए एक इंटरव्यू हुआ और छः महीने की ट्रेनिंग हुई। तो इंटरव्यू हुआ और कितने महीने की ट्रेनिंग हुई? तो सिक्स मंथ की ट्रेनिंग हुई। पहाड़ी होने और घूमने का बहुत शौक के कारण ये भारतीय नौसेना में डॉक्टर हैं और नौसेना के समुद्री जहाज पर काम करने वाली ये पहली महिला है। तो इस चैप्टर का जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है ये ये नौसेना जो होता है समुद्री जहाज का, ये जो है पहली डॉक्टर महिला है, इसलिए यहाँ जो पॉइंट बनता है इम्पोर्टेंट है, जिन्होंने एक पूरी परेड की कमान संभाली। किसी भी सेना में यह बहुत बड़ी बात मानी जाती है। इनका मन पनडुब्बी में जाने का भी है। जब परेड होती है तो पीछे चार टुकड़ियाँ होती है। परेड के पीछे यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि परेड के पीछे कितनी टुकड़ियाँ होती है, तो चार टुकड़ियाँ चलती है। पूरी परेड में छत्तीस निर्देश देने होते हैं। निर्देश इतनी जोर से देने होते हैं कि सबसे पीछे वाली टुकड़ी के लोग भी सुन पाएँ, देखने वाले तक भी आवाज़ सुने जो मैदान के दूसरी तरफ बैठते हैं। नौसेना के हर जहाज पर फर्स्ट एड दी जाती है। तो नौसेना का जो जहाज होता है उसमें फर्स्ट एड दिया जाता है, जहाँ पर एक डॉक्टर और दो तीन सहायक होते हैं। ज़रूरी दवाइयाँ और कुछ मशीन भी होती है। ये सब एक छोटे से कमरे में रखी रहती हैं, ठीक है। इस तरह से ये जो EVS बुक था क्लास फोर, वो उसका पूरा चैप्टर वन टू सिक्सटीन हम लोग एक्सप्लेन कर दिए हैं और इसको आप दो तीन बार देखेंगे, आपका जितना भी पॉइंट्स है सारा क्लियर हो जाएगा और आप अच्छे स्कोर गेन कर सकते हैं। तो चलिए, वीडियो अगर आपको लाइक लगा है, अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कुछ कमेंट करना।